आज का हमारा टॉपिक है vastu ke anusar best plot size क्या होना चाहिए या किस प्रकार का प्लॉट अच्छा रहता है, best plot size as per vastu. घर के लिए कौन सा प्लॉट अच्छा होना चाहिए, कमर्शियल के लिए कौन सा अच्छा होना चाहिए, ये सब बात आज हम करेंगे इस vastu ke anusar plot size कौन सा अच्छा। तो वर्गाकार प्लॉट और आयताकार प्लॉट ये दोनों ही अच्छे होते हैं। वर्गाकार प्लॉट, स्क्वायर प्लॉट्स, चारों इसमें जो साइड्स होती हैं, भुजाएं होती हैं उसकी सारी की सारी इक्वल होती हैं और 90 डिग्री के एंगल होते हैं। जो रेक्टेंगुलर प्लॉट्स होते हैं वो उनकी जो विड्थ होती है वो दोनों इक्वल होती हैं और लेंथ दोनों इक्वल होती हैं, और जो 90 डिग्री के एंगल्स होते हैं आपके वो भी 90 डिग्री। तो दोनों ही आप इसमें देखेंगे ये 90 90 डिग्री के। तो आयताकार प्लॉट और वर्गाकार जो प्लॉट होते हैं वो दोनों ही अच्छे होते हैं। जब वास्तुशास्त्र बना उस समय जो सेंट्रल कोर्ट यार्ड होता था तो लोग उसको बहुत इम्पोर्टेंस दिया करते थे। वो जो सेंट्रल कोर्ट यार्ड था वह गर्मी को कम करता था। कॉस्मिक जो रेज होती थी वो बहुत इजीली मिल जाया करती थी, और इन दोनों ही टाइप के जो प्लॉट्स हैं इनमें कोई वेस्टेज भी नहीं होती, क्योंकि जब भी हम इंटीरियर्स बनाते हैं, कमरे बनाते हैं, तो इन दोनों साइजों के अंदर कोई भी वेस्टेज नहीं होती थी। जैसे कि ट्रायंगल है, ट्रायंगल में बहुत ज़्यादा वेस्टेज होती थी, या दूसरे प्रकार के जो प्लॉट्स होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा वेस्टेज हो जाती। और ये जो वास्तु पुरुष की कल्पना की गई वास्तुशास्त्र में, उसके सारे जो अंग हैं वो दोनों ही टाइप के जो प्लॉट्स होते हैं उनमें अच्छी तरह फैल जाते थे। या हम कह सकते हैं कि जो हम 81 पद वास्तु करते हैं, सारे के सारे जो जोन्स होते हैं, 81 जो जोन्स होते हैं आपके, वो बहुत इक्वली डिस्ट्रीब्यूट जाते हैं।
तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि वास्तु के अनुसार वर्गाकार प्लॉट और आयताकार जो प्लॉट्स होते हैं दोनों ही अच्छे होते हैं, लेकिन इन दोनों में से भी बेस्ट कौन सा है और क्यों है, इस पर भी हम अभी चर्चा। तो घर के लिए, किसी भी रिलीजियस वास्तु के लिए जो वर्गाकार जो प्लॉट्स होते हैं वो अच्छे। वर्गाकार प्लॉट्स में सुख और शांति इंसान को जो है मिलती है, और जो घर होता है उसमें सुख शांति हमेशा बनी रहती। वर्गाकार जो प्लॉट्स होते हैं, जैसे कि सौ गज का भी प्लॉट अगर आप बनाते हैं तो 30 बाई 30 का आप बना सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है चारों ही आपकी जो साइड्स होती हैं वो इक्वल होती है। अगर इसको जो है वर्गाकार जो प्लॉट्स हैं ये 30, ये भी 30 और ये भी, चारों के चारों जो एंगल होते हैं वो सारे के सारे 90 डिग्री के। तो इस प्रकार से आप कोई भी साइज ले सकते हैं, 40 बाई 40 का ले सकते हैं, 50 बाई 50 का ले सकते हैं। तो इस प्रकार से जो है आपका जो वर्गाकार जो प्लॉट्स हो वो घर के लिए बेस्ट हो। फेसिंग आपकी ईस्ट या नॉर्थ हो सक होनी चाहिए, क्योंकि जो ईस्ट होता है आपका, ये जो ईस्ट है यहाँ से सारी की सारी जो रेज होती हैं वो आती हैं। नॉर्थ साइड से आपकी हवाएं बहुत अच्छी आती हैं, घर ठंडा रहता है। तो दोनों ही टाइप के जो प्लॉट होते हैं, लेकिन इसमें भी जो ईस्ट होता है घर के लिए वो बेस्ट होता है और कमर्शियल के लिए जो है वो नॉर्थ होता है। तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि जो best plot size है, जो बेस्ट प्लॉट होते हैं वो वर्गाकार प्लॉट्स होते हैं। वर्गाकार जो प्लॉट्स होते हैं उसमें जो है एनर्जी जो होती हैं, जो कि नॉर्थ ईस्ट से चलती हैं साउथ वेस्ट तक, वो सबसे अच्छी तरह फैलती। आप देखेंगे इसको कि यहाँ से जो ये आपका जो नॉर्थ ईस्ट है, इसमें ये साउथ वेस्ट है आपका, इसमें जो है एनर्जी है बहुत अच्छी तरह से फैलती।
इसलिए भी जो वर्गाकार जो प्लॉट्स होते हैं वो बेस्ट होते हैं। नेक्स्ट आता है आपका rectangular plot. आयताकार जो प्लॉट्स होते हैं वो आते हैं। आयताकार जो प्लॉट्स होते हैं इसकी कुछ कंडीशंस दी गई। चंद्रवेदी प्लॉट होते हैं, सूर्यवेदी प्लॉट होते हैं, तो इसके बारे में भी हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो रेक्टेंगुलर जो प्लॉट्स होते हैं इनकी जो दोनों साइड्स हैं वो दोनों के दोनों इक्वल होती हैं। अगर ये तीस फुट है मान लीजिए तो ये भी तीस फुट। ऐसे ही अगर आपके ये पचास फुट है मान लीजिए तो ये पचास फुट हो। और सारे के सारे जो एंगल्स हैं आपके वो भी आपके नहीं। तो ये आयताकार जो प्लॉट है इसमें भी जो आपकी जो एनर्जीज होती हैं वो अच्छी तरह से फैल जाती है। इसमें भी आप जो है इक्यासी पद जो वास्तु करते हैं उसमें भी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है, लेकिन उसकी भी कुछ कंडीशंस हैं जो कि मैं अभी आपको बता। तो आप जो plot size हैं वो 25 बाई 36 ले सकते हैं, 30 बाई 40 ले सकते हैं, 40 बाई 80 ले सकते हैं मैक्सिमम जो है, ठीक है। तो इसके लिए आपको बताएंगे कि जो आयताकार जो प्लॉट्स होते हैं ये कमर्शियल वास्तु के लिए और रेजिडेंशियल वास्तु के लिए अच्छे होते हैं। इसकी एक कंडीशन है कि जो विड्थ है, अगर मान लीजिए 40 है तो इसकी जो लेंथ है वो मैक्सिमम 80 हो सकती है, यानी कि जो रेशियो है इनकी one is to two maximum हो सकती है। इसका कारण है कि जो वाइब्रेशंस हैं वो अच्छी तरह फैल जाए। वास्तु पुरुष की जो कल्पना की गई उनके जो अंग हैं वो अच्छी तरह इस प्लॉट में समा जाए, जिससे कि हमने कहा कि आपको रेक्टेंगुलर प्लॉट्स भी अच्छे होते। अब मैं आपको बताता हूं कि इन प्लॉटों का भी चंद्रवेदी और सूर्यवेदी दो प्रकार के जो प्लॉट्स हैं आपके वो बताए गए कि चंद्रवेदी प्लॉट क्या होते हैं और सूर्यवेदी प्लॉट क्या होते हैं। तो ये अगर हम मान लीजिए ये क्या है आपका चंद्रवेदी प्लॉट है, ये आपका ईस्ट है।
इसके अंदर ईस्ट में बहुत ज़्यादा रोशनी आएगी। ये भी हो सकता है कि मैक्सिमम लास्ट तक भी ये रोशनी चले, यानी कि जो सूर्य की किरणें हैं वो सबसे अधिक जाती हैं, क्योंकि ये जो विड्थ है इसकी ये कम होती है, ये जो विड्थ होती है कम होती है, लेंथ ज़्यादा है ईस्ट की साइड में। तो ये आपको देखना है। लेकिन कंडीशन मैंने आपको बताई वन इज टू, तो सूर्य जो है वो ईस्ट से उदय होता है। सुबह सुबह की जो किरणें हैं, जो ठंडे अल्ट्रावायलेट रेज हैं, वो इस चंद्रवेधी प्लॉट को सबसे अच्छी। लेकिन जो आपका सूर्यवेधी प्लॉट है, इसमें जो है हो सकता है कि जो रोशनी है वो पूरी की पूरी ना जाए, लास्ट तक ना जाए, क्योंकि यहाँ पे रोशनी जो है इस साइड से कम मिलती। सूर्य जो है ईस्ट से उदय होता है, तो जब ईस्ट में कम स्पेस होता है, आपका नॉर्थ और साउथ में ज़्यादा जगह होती है, इसको बोलते हैं सूर्य विधि, सूर्य की रोशनी रुक। लेकिन ये दोनों के दोनों इनमें कंडीशन मैंने आपको पहले ही बता दी है कि वन इज टू टू की रेशियो हो, लेकिन इससे ज़्यादा की अगर रेशियो होगी तो वो रेक्टेंगुलर जो प्लॉट्स हैं वो ख़राब हो जाएंगे। अच्छी तरह से जो कोस्म जो रेज होती हैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो पाएगा। जो आपके इक्यासी जो पद बनते हैं वो इक्वल ढंग से नहीं हो पाएंगे। वास्तु पुरुष के जो अंग हैं वो अच्छी तरह नहीं फैल पाएंगे। तो इस प्रकार से हम कंक्लूजन के रूप में कह सकते हैं कि रहने के लिए और धार्मिक स्थानों के लिए आपके वर्गाकार प्लॉट्स अच्छे होते हैं और कमर्शियल वास्तु के लिए आपके वर्गाकार प्लॉट्स और रेक्टेंगुलर प्लॉट्स दोनों ही।